दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. बीते तीन दिनों में दो बहुत महत्वपूर्ण किस्म के लोग, एक ऐसे व्यक्ति जो किसी शासकीय पद पर नहीं है, किसी राजनीतिक, प्रशासनिक, संवैधानिक पद पर नहीं है, लेकिन देश की राजनीति के लिए, देश की सत्ता के लिए और देश में जो कुछ हो रहा है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक तो मैं उनकी बात करूँगा और दूसरी बात करूँगा एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जो संवैधानिक पद पर हैं और एक राज्य में बहुत महत्वपूर्ण किरदार हैं। उन्होंने जो कुछ किया है, जो कुछ कदम बढ़ाए हैं, जो बयानात दिए हैं, उनका क्या इम्प्लीकेशन है, उसका क्या, उसका, उसका क्या असर पड़ेगा न केवल उस राज्य पर बल्कि समूचे देश पर, हम उस पर बात करेंगे। दोस्तों, जो आ, समझने वाले हैं वो बिल्कुल समझ गए हैं और आपका बिल्कुल आकलन समझना बिल्कुल जायज है कि मैं बात करूंगा आज mohan bhagwat जी पर, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक हैं। यानी अगर संक्षेप में कहें तो वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख हैं और मौजूदा जो सत्ता संरचना है जिसमें RSS के प्रचारक ही सर्वोच्च पदों पर हैं, जाहिर है उन सभी लोगों के लिए वो पूजनीय हैं, क्योंकि RSS एक ऐसा संगठन है जो अपने प्रमुख को पूजनीय बनाता है, आदरणीय ही नहीं पूजनीय बनाता है। और दोस्तों, दूसरी, दूसरे जो हमारे आज की चर्चा के एक किरदार हैं वो तमिलनाडु राज्य के राज्यपाल हैं, यानी गवर्नर साहब हैं, संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं और वो पहले आईपीएस ऑफिसर के तौर पे केरल काडर के एक वरिष्ठ अधिकारी रहे हैं। बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट में भी वो सीबीआई में, आईबी में और तमाम संगठनों में काम कर चुके हैं। तो हम बात करेंगे R.N Ravi के बारे में। तो शुरू लेकिन करते हैं mohan bhagwat के बारे में, क्योंकि वो एक महत्वपूर्ण किरदार हैं इस देश की सियासत में, समाज में। उन्होंने जो एक इंटरव्यू दिया है और इंटरव्यू देने के लिए भी उन्होंने चयन जो किया है वो अपने ही संगठन को, लोगों को, अपने ही ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े अखबारों को, पाञ्चजन्य और ऑर्गेनाइजर, ये दोनों जो अखबार हैं वो एक ऑर्गेनाइजर अंग्रेजी में है, पाञ्चजन्य हिंदी में है। इन दोनों के संपादकों को बुला को बुलाकर उन्होंने, या इन संपादकों ने उन्होंने उनको अप्रोच किया होगा, जो भी है, उन्होंने इंटरव्यू दिए हैं और वो इंटरव्यू के जो कुछ अंश हैं, जो कुछ महत्वपूर्ण उसकी बातें हैं, अंग्रेजी के एक बड़े अखबार में छपा है आज, और जाहिर है और भी कई अखबारों में उसकी, उसकी, उसकी कुछ मुख्य मुख्य बातें आई हैं। मैंने भी पता करने की कोशिश की कि आखिर इस इंटरव्यू में और क्या-क्या है महत्वपूर्ण बातें। तो दोस्तों, सबसे पहले कोई अपनी ओर से टिप्पणी देने के, अ, टिप्पणी मैं दूं उसके पहले आपको बता दूं कि क्या-क्या कहा है mohan bhagwat जी ने। और इसलिए यह बताना जरूरी है कि mohan bhagwat जी जब भी कुछ बोलते हैं तो सरकारें फॉलो करती हैं। समाज में जो RSS और बीजेपी और RSS के दर्जनों संगठनों के हजारों लाखों लोग हैं, वो उसको फॉलो करते हैं। कई बार वो कुछ बोलते हैं तो लोगों को भरोसा नहीं होता कि ऐसा हो भी सकता है, लेकिन वो अमली जामा पहना देती है सरकार। ऐसा भी देखा गया है। याद कीजिए 2015 में उन्होंने क्या कहा था जब बिहार का चुनाव होने वाला था। उन्होंने कहा था कि आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए, और सचमुच समीक्षा हुई, सरकार ने समीक्षा की, 3-4 साल लग गया और ईडब्ल्यूएस आ गया। और ईडब्ल्यूएस जो है वो आप देखिए आज वो पूरी तरह वैध कानून बन चुका है। तो हम ये कह रहे हैं कि जो उन्होंने कहा है वो कैसे महत्वपूर्ण है, इसको आप पहले जानिए कि उन्होंने कहा क्या है। mohan bhagwat जी ने कहा है कि अभी जो स्थिति हमारे देश में है, हमारे समाज में है, कि हिंदू समाज आज एक युद्ध में है, एक यानी वार में है। इस तरह की भाषा का इस्तेमाल mohan bhagwat जी मेरी याददाश्त में पहली बार कर रहे हैं। इस तरह की बातें और उन्होंने कही हैं, लेकिन भाषा जो है वो शायद इस तरह की कभी नहीं रही है। उन्होंने कहा हिंदू समाज आज एक युद्ध यानी वार में है। यह युद्ध बाहरी दुश्मन से नहीं है। ये जो दूसरी लाइन में पढ़ रहा हूं, ये, ये युद्ध बाहरी दुश्मन से नहीं है, आप इसको समझने की कोशिश करें, ये अंदरूनी दुश्मनों से है। भाई अब अंग्रेजी हुकूमत तो है नहीं, तो उनका कहना है कि ये अंदरूनी दुश्मनों से है। हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति और हिंदू समाज के लिए जंग है। ये जंग का शब्द, जंग शब्द का इस्तेमाल उन्होंने नहीं किया, उन्होंने युद्ध शब्द का इस्तेमाल किया। तो ये उन्होंने कहा है। और इसके बाद ये कहते हैं कि इस युद्ध में मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है। अगर वो वर्चस्व का भाव छोड़ दें तो उन्हें कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। वे अपनी मौजूदा स्थिति में रहना चाहें, यानी अगर इसका, इसका अर्थ मैं समझाऊं कि वो अगर इस्लाम को कबूल किए हैं और इस्लाम को मानते हैं या इस्लामिक मूल के हैं तो वो रहना चाहें रहें, लेकिन अगर अपने पूर्वजों की तरफ लौटना चाहें, यानी उनका इशारा है कि अपने पूर्वजों के धर्म की तरफ, तो वो लौट सकते हैं, स्वागत है। अब सवाल इस बात का है कि ये कौन तय करेगा कि उनके पूर्वज किस तरह के धर्म को मानने वाले थे और कितने ऐसे मुस्लिम हैं भारत में जो वाकई उनके एंसेस्टर्स या उनके पूर्वज किसी और धर्म को मानते थे और उन्होंने अपने को धर्मांतरित किया। ये खैर ये अलग सवाल है, ये एक अलग विषय है पूरा का पूरा। इसके बाद वो कहते हैं कि भारत और अन्य जगहों पर हिंदू समाज के बीच नई आक्रामकता आई है, एग्रेशन। ये एक हजार साल से अधिक समय तक युद्धों में रहने और अंततः आज पूरी तरह जागृत होने के कारण आई है। ये जो आक्रामकता है, इसमें उनका कहना है कि RSS ने और इस तरह के बहुत सारे संगठनों ने इसमें रोल अदा किया है, उनकी भूमिका है, उन्होंने हिंदू समाज को जागृत किया है, उनका ये कहना है। और इस आक्रामकता का वो अभिनंदन करते हैं। यानी जो हिंदू, उनके हिसाब से हिंदू समाज में जो एक आक्रामकता है, जो उग्रता है, वो अभिनंदनीय है, वो स्वागत योग्य है, वो कह रहे हैं। उनका कहना है कि ये आक्रामकता खास परिस्थितियों के कारण आई है। फिर वो कहते हैं कि हमारा युद्ध विदेशी लोगों से रहा है, अब भी वो विदेशी विचारों के प्रभाव और विदेशी षड्यंत्रों के खिलाफ है। अब आप समझिए कि विदेशी विचारों के प्रभाव से उनका क्या तात्पर्य है। हमें ऐसा लगता है, और कई बार अगर RSS के लोगों की बातों को सुने, उनके लेखों को सुने, उनके पढ़ें और उनकी किताबों को भी देखें, तो आपको लगेगा कि वो डेमोक्रेसी को भी विदेशी प्रभाव से उत्पन्न एक सिस्टम मानते हैं। उनका मानना है कि ये जो लोकतंत्र है, जिस तरह का पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है, वो भारत की संस्कृति विद इन द कोट हिंदू मूल्य इसके अनुकूल नहीं है या इनके अकॉर्डिंगली नहीं है, ये विदेशी प्रभाव से आए हुई चीजें हैं। तो एक तरह से वो ये कह रहे हैं कि विदेशी विचारों के प्रभाव और विदेशी षड्यंत्रों के खिलाफ है जो आज की हमारी लड़ाई है, हमारा जंग है। इसके अलावा वो बार-बार अपने स्टेटमेंट में भारत और इंडिया को, जो संवैधानिक नाम है हमारा, हमारे मुल्क का नाम है इंडिया दैट इज भारत, लेकिन वो बार-बार हिंदुस्तान कहते हैं, हिंदुस्तान भी नहीं, हिंदुस्तान वो बार-बार कह रहे हैं। एक बात उन्होंने बड़ी महत्वपूर्ण कही है और जो कांग्रेस की राजनीति पर एक टिप्पणी भी है। और मैंने कई बार दोस्तों अपने कार्यक्रम में आपसे भी कहा है कि हमेशा कांग्रेस पार्टी में एक दक्षिणपंथी, उग्र दक्षिणपंथी धारा भी रही है, या यूँ कहा जाए कि आरएस जो विचारधारा RSS की है, भाजपा की है, वो कांग्रेस के अंदर भी काम करती रही है। तो उन्होंने सांकेतिक ढंग से कहा है, उन्होंने डायरेक्टली नहीं कहा है, लेकिन उनका कहना है कि जब सत्ता में आज स्वयंसेवक हैं तो उनको हम अपनी बात शेयर करते हैं, अपने कंसर्न शेयर करते हैं। उनका इशारा भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार के प्रति है। फिर वो कहते हैं कि जब RSS के स्वयंसेवक सत्ता में नहीं थे और कांग्रेस पार्टी सत्ता में थी, तब जैसे प्रणब मुखर्जी साहब का उन्होंने नाम लिया है कि प्रणब मुखर्जी थे वित्त मंत्री, हमने नेपाल पर कई बार अपनी चिंताओं को उनको पहुंचाया और वे हमारी बात सुनते थे, यह भी उन्होंने कहा है। अब हम सब जानते हैं कि प्रणब मुखर्जी साहब बाद के दिनों में RSS के एक सालाना बड़े जलसे में भी मुख्य अतिथि बनकर गए थे, हम सब जानते हैं, और उन्होंने वहाँ पर RSS को एक तरह से उसका उसका स्वागत किया था, उसको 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 उसका अभिनंदन किया था, उसको महत्वपूर्ण संगठन बताया था। तो ये जो बात कह रहे हैं आप mohan bhagwat जी, ये एक हजार साल से भी ज्यादा वक्त तक युद्धों की चर्चा कर रहे हैं, लड़ाइयों की चर्चा कर रहे हैं, और अब कह रहे हैं कि अब हम आ गए हैं, जागृति आ गई है, जागृति हमारे कारण से आई है। ये जो आक्रामकता है, ये जो एक तरह की उग्रता है, इसको वो जायज भी ठहरा रहे हैं। RSS ही नहीं, मैं समझता हूँ कि देश के इतिहास में, देश के कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में किसी भी संगठन के मुखिया द्वारा उग्रता और आक्रामकता को एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में जायज ठहराने की ये पहली घटना है। इसके पहले हमने देखा कि जो वाकई उग्रतावादी थे या जो भारत की संवैधानिकता में यकीन नहीं करने वाले संगठन थे, वो लोग इस तरह की बात किया करते थे। लेकिन एक संगठन जिसके लोग सरकार चला रहे हैं और जो अपने को स्वदेशी विचारधारा का संगठन बताता है, वो खुलेआम ये कह रहा है कि उग्रता और आक्रामकता जो है वह नेचुरल है, वह वह स्थितियों से उत्पन्न है, जो स्थितियाँ पैदा हो रही हुई हैं। और आश्चर्यजनक यह है कि mohan bhagwat एक हजार साल से भी पीछे झांक रहे हैं, वो दस साल आगे के भारत का सिनारियो नहीं देख रहे हैं।
वो जोशी मठ नहीं देख रहे हैं, वो हमारे देश में बढ़ती हुई बेकारी नहीं देख रहे हैं, वो हमारे देश में बढ़ती हुई बीमारियाँ नहीं देख रहे हैं, वो हमारे देश में महँगाई नहीं देख रहे हैं, वो हमारे देश की बेहाल शिक्षा व्यवस्था नहीं देख रहे हैं, वो हमारे देश में जो विदेशी ऋण है, जो विदेशी कंपनियों और विदेशी सरकारों की निर्भरता है, हम इतने बड़े देश हैं, इतने बड़े ताकतवर देश अपने को मानते हैं, लेकिन हालात क्या हैं? हालात ये हैं कि हम किसी भी सूचकांक पर जो टॉप टेन कंट्रीज दुनिया के हैं उनमें भी शुमार नहीं होते, और हम अपने को कहते हैं कि हम तो भारत जो है दुनिया की सबसे महान डेमोक्रेसी है, सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है। लेकिन आप चाहे डेमोक्रेसी का इंडेक्स ले लीजिए, इंटरनेशनल इंडेक्स, आप ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को ले लीजिए, आप भारत में दरिद्रता का इंडेक्स ले लीजिए दुनिया के पैमाने पर, सभी इंडेक्स में, सभी सूचकांकों में हम फिसड्डी होते जा रहे हैं। और यहाँ तक कि प्रेस फ्रीडम में भी हमारा हाल बहुत बुरा है। लेकिन ये चिंता मोहन भागवत जी को नहीं है। मोहन भागवत जी एक हजार साल पहले या उससे भी पहले के भारत को देख रहे हैं या इस भूखंड को देख रहे हैं, इस भूभाग को देख रहे हैं, लेकिन दस साल आगे इस भूखंड का क्या होगा, इस भारत का क्या होगा, इस समाज का क्या होगा, हमारी नदियों का, का क्या होगा, पहाड़ों का क्या होगा, हमारे जंगलों का क्या होगा, हमारी ऋतुओं, हमारे मौसम, हमारी जलवायु का क्या होगा, हमारी आबादियों का क्या होगा, ये मोहन भागवत को इसकी कोई चिंता नहीं है। तो ये टिप्पणी मोहन भागवत की जो है, मैं समझता हूं कि ये केवल मोहन भागवत या RSS तक सीमित रहने वाली नहीं है। जैसा मैंने पहले कहा कि 2015 में उन्होंने एक ऐलान किया था, तब लोगों ने लोगों ने उसको बहुत सीरियसली नहीं लिया, लोगों ने समझा कि एक बयान है, लेकिन मोदी सरकार ने 2019 में उसको लागू कर दिया। दोस्तों, आज याद रखिएगा जो मैं कह रहा हूं, मोहन भागवत ने अपने इंटरव्यू में जो कहा है वो निस्संदेह भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार उसको फॉलो करने जा रही है, उसको देर सबेर एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट करने जा रही है। आश्चर्यजनक इसमें कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो स्वयं कहते हैं कि स्वयंसेवकों की सरकार है। और ये इंडिकेशन, ये जो उनका संकेत और इनका जो इन, इनका जो एक इंगित करने का तरीका है वो बहुत क्लियर है इस इंटरव्यू में। तो एक टिप्पणी मैं ये करना चाहता था, और दूसरी टिप्पणी अगर मैं R.N Ravi के बारे में ना करूं जो तमिलनाडु के राज्यपाल हैं, तो मैं समझता हूं कि मैं इस सप्ताह की एक बहुत महत्वपूर्ण घटना को मिस करूंगा आपके सामने। तो वो हैं R.N Ravi साहब, जन्मे ये पटना के हैं।
बिहार के, और बिहार में इनका जन्म हुआ है जो मैं देख रहा था। बाकी ये केरल काडर के आई आईपीएस अफसर रहे हैं, अनेक खुफिया संगठनों में काम किए हैं। फिर इन्होंने <clears throat> राज्यपाल के तौर पे काम किया। राज्यपाल ये नागालैंड के रहे, मेघालय के रहे और 2021 से तमिलनाडु के ये गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं। और सुरक्षा सलाहकार, डिप्टी सुरक्षा सलाहकार, डिप्टी सिक्योरिटी जो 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 देश की जो सिक्योरिटी है उसके ये एडवाइजर भी रहे हैं। यानी डोभाल साहब, जो अजित डोभाल साहब हैं, वो उनके ये सहयोगी या उनके सहकर्मी रहे हैं, उनके डिप्टी रहे हैं। तो इन्होंने सोमवार को तमिलनाडु असेंबली में गवर्नर का जो स्पीच होता है उस स्पीच को इन्होंने दिया और उसमें तीन चीजें बहुत महत्वपूर्ण हैं। ये अनप्रेसिडेंटेड है कि कोई गवर्नर अपनी स्पीच देने के बाद राष्ट्रगान, नेशनल एंथम के बजने का इंतजार किए बगैर सदन को छोड़कर चला जाए। R.N Ravi राज्यपाल जो भारत के संविधान से बंधे हुए हैं, उन्होंने हमारे राष्ट्रीय गान को, नेशनल एंथम को होने से पहले ही वो वहां से चले गए। पहली घटना तो ये बहुत महत्वपूर्ण है उनके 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 संबोधन में। दूसरी बात जो उन्होंने कही, जो हम सब जानते हैं दोस्तों कि जो गवर्नर साहब लोग किसी भी राज्य में जो स्पीच देते हैं वो स्पीच दरअसल सरकार तैयार करती है, कैबिनेट से पास होकर फिर वो जाता है राजभवन। राज्यपाल उसमें अगर संशोधन कुछ करना चाहें थोड़ा बहुत तो वो कर सकते हैं और यह निर्भर करेगा कि क्या उनकी सरकार यानी राज्य सरकार क्या उसको स्वीकार करती है। सरकार स्वीकार करती है तो ठीक, नहीं करती है तो राज्यपाल उस पर आमतौर पे डिगते नहीं, टिकते नहीं है, वो कंप्रोमाइज करेंगे और राज्य सरकार की बात मान लेंगे। इस बार क्या हुआ कि पूरी तरह जो डॉक्यूमेंट तैयार हुआ उनके स्पीच का, वो राज्यपाल ने उस पर सहमति दे दी, प्रिंट हो गया अंग्रेजी में और तमिल में, बांट दिया गया विधायकों के बीच में जो माननीय सदस्य हैं। लेकिन उन्होंने उस स्पीच में जो दर्ज शब्द हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम, पेरियार का नाम, के कामराज का नाम, अन्ना दुरई का नाम और एम करुणानिधि का नाम उन्होंने ड्रॉप किया, यानी उसको उन्होंने ओमिट किया, उसको उन्होंने पढ़ा ही नहीं, जबकि स्पीच में ये नाम थे।
द्रविड़ मॉडल का जो शासन है, यानी द्रविड़ मॉडल गवर्नेंस की बात जो थी, उसको उन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया, उसको उन्होंने पढ़ा ही नहीं, जबकि स्पीच का ये एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा था। तमिलनाडु को उन्होंने कहा कि तमिज़गम, तमिज़गम ये शब्द बेहतर है राज्य के लिए। ये तीनों जो बातें हैं, मैं समझता हूं, मैंने लंबे समय तक भारत की संसद को और देश के कई राज्यों की विधानसभाओं को कवर किया है, ये अनप्रेसिडेंटेड है, अभूतपूर्व है। संविधान के नाम पर जो व्यक्ति पद पर है, वो अगर संविधान के प्रावधानों का ही उल्लंघन करे, वो अगर हाउस की प्रोसीडिंग के जो नियम है, नियमावली जो है, उसको ही अगर उल्लंघन उसका करे, तो फिर अगर कोई विधायक या कोई मंत्री करता है तो करेक्ट कौन करेगा, उसको सुधारेगा कौन? बड़ा सवाल उठता है। फिर मंगलवार को चुप नहीं रहे। मंगलवार को माननीय राज्यपाल ने पोंगल के दिन, यानी पोंगल के लिए उन्होंने एक आमंत्रण कार्ड, इनविटेशन कार्ड जो है, जितने अफसर हैं, जितने अधिकारी हैं, जितने मंत्री हैं, सबके बीच में भेजा और उसमें अपने को तमिलनाडु का नहीं बल्कि तमिज़गम, तमिज़गम का गवर्नर बताया। यही नहीं, तमिलनाडु का जो एम्बलम है, जो प्रतीक चिन्ह है राज्य का, उसके बजाय केंद्र सरकार के प्रतीक चिन्ह को लगाया। इस पर भारी बावेला मचा हुआ है। और तमिलनाडु में R.N Ravi के बारे में हर जगह ये नारा चारों तरफ दिखाई दे रहा है कि get out Ravi from governor house. ये कहा जा रहा है कि गवर्नर राजभवन छोड़ो, R.N Ravi तमिलनाडु छोड़ो। ये नारे चारों तरफ लगे हुए हैं और लोग जो हैं बेहद नाराज हैं। राजनीतिक दलों का बड़ा हिस्सा, भारतीय जनता पार्टी जो तमिलनाडु में बहुत छोटी सी पार्टी है, उसको छोड़कर सारे सारे के सारे लोग R.N Ravi के फैसले से, तौर तरीके से, संविधान विरोधी उनके आचरण से बेहद क्षुब्ध हैं और उनकी निंदा कर रहे हैं। यहां तक कि मैं आपको बताऊं कि एक बहुत महत्वपूर्ण नेता हैं देश के भी और जाहिर है तमिलनाडु के भी बहुत बुजुर्ग नेता हैं एमडीएमके के वाइको, उन्होंने तो कहा कि रवि को अविलंब, गवर्नर रवि को अविलंब अपने पद से इस्तीफा देना चाहिए और अगर नहीं देते तो सरकार केंद्र जो है उनको अविलंब हटाए। लेकिन अभी तक केंद्र सरकार ने ऐसा कोई कदम नहीं उठाया है। और दोस्तों, चलते चलते आपको ये भी बता दें, आश्चर्यजनक है कि देश का जो नेशनल मीडिया है, खासकर टीवी पुरम, टेलीविज़न चैनल इस घटना पर बिल्कुल खामोश हैं। सैल्यूट करना चाहिए अंग्रेजी के उन अखबारों को जिन्होंने इस पर स्ट्रांग आज एडिटोरियल लिखा है, कल भी लिखा और उस पर काफ़ी कवरेज आया, लेकिन आज तो कमाल का एडिटोरियल लिखा है बड़े अखबारों ने देश के। इससे लगता है कि प्रिंट मीडिया भारत में अब भी एक संभावना है। तो दोस्तों, आज हम इसी छोटी सी टिप्पणी के साथ अपनी बात खत्म करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।